Hello everyone, welcome back to my channel. तो दोस्तों स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पर, जहां हम बातें करते हैं फैशन, ब्यूटी, लाइफस्टाइल, पूजा पाठ से जुड़े हुए ऑल इन टॉपिक पर, और मैं आपके साथ शेयर करती हूँ अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस। तो फ्रेंड्स, हरे कृष्णा, राधे राधे, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और आज का वीडियो विशेष है, बहुत सारे लोगों का कमेंट था कि दीदी होली के लिए कुछ सावधानियाँ बता दीजिए प्लीज़, जिन्हें हम ध्यान रख सकें और जो हमारे ध्यान रखने योग्य हैं। तो मैंने ये चीज़ें पिछली बार भी बताई थी और इस बार भी बता देती हूँ, चूँकि हमारे चैनल पर जो मेरी पिछली होली थी वो मेरी फ़र्स्ट होली थी और अभी जो होली है वो सेकंड होली है, और तब से अब तक के बीच में 1100 से ज़्यादा वीडियो अपलोड हो चुके हैं। तो वीडियो मिलना थोड़ा सा मुश्किल है, बकाया कि जो मुझे मिलती जा रही है मैं कम्युनिटी टैब में शेयर करती जा रही हूँ। फिर भी मुझे लगा क्यों ना एक नई वीडियो में शूट कर देती हूँ आप लोगों के लिए, आप लोगों के कहने पर। तो होली पर हमें सबसे पहले सावधानी क्या रखनी है, इस चीज़ का हम ध्यान रखें। हमें होली में आम, बट, पीपल, तुलसी की लकड़ियों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। जी हाँ, होलिका दहन में हमें आम की लकड़ी, बट की लकड़ी, पीपल की लकड़ी और तुलसी की लकड़ी का प्रयोग कतई नहीं करना चाहिए। दूसरी बड़ी सावधानी, जिन लोगों के पुत्र हैं, पुत्रवान जो व्यक्ति हैं वो ना तो होली का दहन करें और ना ही होली को गाड़ें। जैसे कि होलिका बसंत पंचमी के दिन ही गाड़ी जाती है, एक डंडा ला के गाड़ दिया जाता है। ये होता है कि अब हमारी होली जो है वो यहीं जलेगी। तो सर्वप्रथम आपको होली के दिन जो भी अगर आपके पुत्र हैं तो आप फिर ना होली का दहन करें और ना ही होली को गाड़ें। ये हो गई दूसरी सावधानी। तीसरी, सूर्य अस्त के बाद होली नहीं खेली जाती है। सो आपकी जो भी होली है आप दोपहर तक खेल लीजिए और उस होली को फिर समाप्त कर दीजिए। सूर्य अस्त के बाद ना ही होली खेलते हैं और कायदे से तो सूर्य अस्त के बाद होली मिलनी भी नहीं चाहिए। अगर कोई आ जाता है तो कोई बात नहीं, आप उन्हें बिठाइए, जलपान कराइए, लेकिन अपनी तरफ से इस बात का विशेष ख्याल रखिए। और सबसे बड़ी बात, अगर कोई नई बहू है, ठीक है, वैसे तो ये परंपरा है जो नई बहू होती है उसकी जो पहली होली होती है वो वैसे भी मायके में ही मनाई जाती है, ससुराल में नहीं मनाई जाती। किसी कारणवश अगर नई बहू है और वो मायके नहीं जा पाई है, ससुराल में ही है, तो ये गलती कभी ना करें। क्या क्या, पहले तो ये कि चलो नई बहू है इसी से होलिका का पूजन करा देते, ऐसा नहीं करना है। दूसरा, नई बहू को होलिका दहन नहीं दिखाया जाता। तीसरा, नई बहू को होलिका दहन के समय जो हम राखी लाते हैं ना ही तो उसका तिलक लगाते हैं। होलिका दहन में जो हम अनाज भूंजते हैं वो भी हम नई बहू को नहीं खिलाते हैं। इसी प्रकार से ये चीज़ें बेटी पर भी लागू होती है। तो जो नई बेटी बहू है, जिनकी नई शादी हुई है, इसी साल शादी हुई है, वो होलिका दहन ना ही देखें और ना ही होलिका दहन में जाएं, ना ही होलिका दहन का प्रसाद ग्रहण करें। प्रसाद में क्या, जैसे कि होलिका दहन में जो अनाज ले जाते हैं हम सात प्रकार का, जैसे भूंज खिलाते हैं, प्रसाद रूप में खाते हैं, वो नहीं ग्रहण करना है और ना ही होलिका दहन की राखी लगानी, ठीक है।
होली के दिन धन का लेन देन ना करें। होली घर के अंदर नहीं जलाते हैं। जी हाँ, होली का दहन कभी भी घर के अंदर नहीं किया जाता है। आप छत पर कर सकते हैं, लेकिन कमरे के अंदर, घर के अंदर होली का दहन नहीं करते। होली वाले दिन सबसे बड़ी चीज़ तो जो इस वर्ष है वो ये है कि जिस तरीके के संक्रमण से हम लोग लड़ रहे हैं, कृपया करके ऐसे में समस्त लोग अपने घर में रहें, उचित दूरी बनाए रखें। पूजा पाठ अपनी जगह है और अच्छा स्वास्थ्य अपनी जगह है। तो हर चीज़ को संयमित रूप से और संतुलन के साथ करें ताकि आप स्वस्थ भी रहें और आपके त्यौहार भी होते रहें। सो ये कुछ विशेष नियम थे जो मैंने आपको बताए। इसमें मैं आपको कुछ और चीज़ें बता देती हूँ, जैसे कि होलिका की राख हम वो लेने जाते हैं। सुबह हमें चुपचाप जाना चाहिए, चुपचाप होलिका की राख हमें जो है घर में जिस दिन होलिका दहन हो रहा है हो जाता है, उसके बाद हमें होलिका की राख लानी चाहिए। छान कर हम डब्बे में भर के रख सकते हैं। भगवान शिव को भस्म के रूप में उसे अर्पित कर सकते हैं, क्योंकि भगवान शिव को भस्म लगती है और इससे शुद्ध भस्म आपके लिए कोई और दूसरी हो ही नहीं सकती। तीसरी चीज़ मैंने पिछली बार बताया था, फिर बताऊंगी। घर में नई बहू है तो अच्छी बात है, नहीं तो जो भी बड़ी बहू है घर की, वो आपकी मम्मी हो सकती हैं, दादी हो सकती हैं, वो एक दिन पहले या दो दिन पहले देख लें कोई शुभ मुहूर्त हो या शुभ समय हो, मतलब ऐसा ना हो बृहस्पतिवार ना हो, शुभ समय हो, तो उस दिन क्या करें, सरसों जो होती है सरसों को भूंज के उसका उपटन बना लें और घर में सभी छोटे बच्चों से बड़े बच्चों को, जो भी घर में है, पुरुष हैं महिलाएं हैं, सब लोग अपना अपना उपटन करके और उसका जो निकलता है झाड़ के एक कपड़े में इकट्ठा करके रख लें। जब आप होलिका पूजन को जाएं, होलिका पूजन हो जाए, होलिका दहन होने के बाद आप उसे उसमें डाल सकते हैं। इससे आपकी समस्त प्रकार की समस्याएं नष्ट हो जाती हैं। आपके रोग दोष, सदियों से बीमार चले आ रहे व्यक्ति भी का स्वास्थ्य अच्छा हो जाता है। तो ये कुछ विशेष चीज़ें होलिका दहन पर जो आप कर सकते हैं और जो आपको नहीं करनी है। दूसरी चीज़ ये है कि रंगों से थोड़ा सा दूरी बनाएं। रंग एक तरीके की पैसे की बर्बादी भी है और दूसरे तरीके का जो जानवर हैं उन्हें बहुत नुकसान करते हैं, वायु को तो ख़राब करते ही करते हैं, जानवरों को बहुत परेशान करते हैं। तो कृपया करके रंग से ज़रूर दूरी बनाएं। तो दोस्तों आशा करती हूँ ये वीडियो आपके लिए बेहद उपयोगी रहा होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। आप मुझे Instagram पर ज्वाइन कर सकते हैं। मैं मिलती हूँ आपसे विदा न्यू वीडियो, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे, बाय बाय दोस्तों, बाय बाय।